हाई फ्रेंड्स मैसल्फ दॉक्टर ओमंग और तुड़े आपका हिमार्चल जी के इस लेक्ट्चर विल बेरी उस्फुल फोर था एक्जाम्स हिमार्चल अडिस्टिटिव सर्विस इसके इलाबा हिमार्चल का अलाइट सर्विसीज का एक्जाम आता है आपका नाइब तसीलदारगा एक्जाम चाइल्ड डेवल्पमेंट प्रोजेक्ट ऑफिसर सीडी पीओ पटवारी और कोई भी डेपार्टमेंटल एक्जाम निकलता है तो उसके लिए काफी यूस्फुल रहेगा एप्रोच जो है मार्चल को कवर करने के लिए देखी मार्किट में बहुत सारी बुक्स हैं बट स्टिल दवांडरलेंट जगमोहन ब्लोखडा एंड मिया गोवर्धन सेंग मिया गोवर्धन सेंग यह दो बुक्स सफिचेट है इसके अलावा आपने एक्जाम के लिए एकनॉमिक सर्वे ऑफ हिमाचल जो लेटेस्ट आता है वो जरूर कवर क सकते हैं एकनॉमिक सर्वे को ठीक है मैं भी इसको कुवर करूंगा सेवन तू एट क्वेस्टन जो है प्री में हम एक्सपक्ट को सकते हैं कि पिषक्टाने की कोशिश करूंगा ठीक है, we are going to start with हिमाचल जी के, अगर आप देखें इस map में, तो आपको हिमाचल की location red color में दिख रही होगी, तो थोड़ा सा इसकी boundaries देख लेते हैं, देखें इस side north में हिमाचल J&K को touch कर रहा है, इधर इस side पंजाब, then हर्याना, then उत्रहंट, और east में चाइना के साथ border भी ब हिमाचल is a Sanskrit word, it is a combination of two words, हिम आचल, हिम means no, आचल means lap, so it is a tiny state located in the western Himalayas, हिमाचल प्रदेश, before separation, earlier हिमाचल was part of Punjab, and it was created on 15th April 1948 as chief commissioner's province, तो यह सारा part हम हिमाचल की quality में cover करेंगे, ठीक है, यहाँ पर just मैं एक brief introduction दे रहा हूँ, हिमाचल की regarding basic facts, ठीक है, और हिमाचल में पहले जो चार districts exist करते थे, चमबा, मंडी, सिर्मोर, महसू, 1966 में पता होगा कि हिमाचल जो है, पंजाब से separate करा गया था, पंजाब का कुछ part हिमाचल में add कर दिया गया था, और ultimately 1971 में हिमाचल को complete statehood मिली थी, इससे पहले हिमाचल जो है, यूटिक था, ठीक है, तो हिमाचल की geography में district discuss करूँगा, यहाँ से question मैं इस तरह की expect कर सकता हूँ, जैसे की not to south, चार districts का नाम examiner लेख सकता है, बुलेगा आपको arrange करिए not to south, west to east, कौन सा border, कौन सा district जो है, कौन सी state के साथ border बना रहा है, इस तरह के question expect कर सकते हैं, मैं हिमाचल की geography में cover करूँगा, ठीक है, now we will discuss some basic facts, क्योंकि हिमाचल का paper जो है, factual काफी रहता है, जो मेरा experience है, last six to seven years का, उसके accounting मेरे को लगता है कि हिमाचल वाले facts ज्यादा पूछते हैं, so I will try to cover the maximum facts, so capital सबको पता है, शिमला और धरमशाला जो है, इसके winter capital है, districts, 12 districts, present governor, अचार्य देवपरत, chief justice, justice संजे करोल, चीफ मिनिस्टर जैराम ठाकुर, legislature जो है, unicameral, uni मतला single camera, मतला house, legislative assembly है, हिमाचल में legislative council नहीं है, legislative assembly की total 68 seats है, that is important, total area is 55673 square kilometer, area wise rank हिमाचल का 18th, population total लगब 68 lakhs के करीब, according to 2011 census, population wise rank is 21st, density, this is very important fact, 123 persons per square kilometer, official language of the state is Hindi, additional official language is English, HDI में rank भी अगर देखे हैं, हमारी state का काफी अच्छा है, literacy rate of हिमाचल is 82.80%, next, state symbols देखे हम, state animal is snow leopard, state bird is, आप कोशिश करें के इनके scientific name या latin name भी याद रखे, state bird is western tragopore, state flower, pink rhododendron, state tree, it's द्यवदार, very important, divisions, for administrative purpose, हिमाचल has been divided into three divisions, कांगड़ा, कांगड़ा के अंदर districts आपने आद रखने हैं, कांगड़ा division में, चंबा, कांगड़ा, उन्ना, मंडी, मंडी division में, बिलासपूर, हमीरपूर, कुल्लू, लहाल, स्पिती, एंड मंडी, देखे, maximum district है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, शिम्ला, शिम्ला division में, आपके districts जो हैं, किन नौर, शिम्ला, सिर्मोर, सोलर, ठीक है, शिम्ला is the summer capital, धर्मशाला is winter capital, next, subdivision 62, block 78, तहसील 145, ग्राम पंचाय, इस इंपोर्टेंट फिगर, 3, 2, 2, 6, विलचिच्स, 20690, लूक सभा से इस, इस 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 इस, इस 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 Лिचमोररे। 3, लग सभा से इस्पीच्स, Hoje, ईसव्ला विलच इस 98, इस इस इसAy한유च में, को man पोकर नेटिवली बिलॉंग तुदा ग्रूप ओफ हिमाचली लेंग्वेजिस समुदा मोस्ट कॉमनली स्पोकन लेंग्वेजिस यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है कुल्भी मंडियाली कांगडी कि नौरी चंबेली नेक्स्ट डेमोग्राफिक प्रोफाइल आफ हिमाचल परदेश यहां से क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हों के वर क्वेश्चन पूछे जासते हैं आपको लिखके वर क्वेश्चन आपको डिस्टिक्स के नाम लिख देगा बोलेगा अरेंज करिए अकॉर्डिंग थर्ड के नौर लार्जेस्टिक पॉपलेशन वाइस मैक्सिम पॉपलेशन सबसे ज्यादा कहां पर कांगडा फॉपलवड बाई मंडी देन शिमला वेरी इंपॉर्ट डेंस्टी पॉपलेशन देंस्टी हमीरपूर देन उन्ना देन बिलासपूर पॉपलेशन ग्रोथ रे हमीरपूर डिस्टिक दिन उन्ना देन कांगडा सेटेशन वेरी इंपॉर्ट हैं अगें मुझें इंपॉटेंट पॉइंट मैक्सिम सेक्स रिचा हमुफूर देन फॉल राय बाद और मांडी very important smallest district area wise it's Hamirpur then Bilaspur then Una Hamirpur सबसे छोटा Hamirpur से थोड़ा सा बड़ा Bilaspur Bilaspur से बड़ा Una so these are in ascending order smallest district population wise देखे Lohalspiti and then Lohalspiti के बाद दूसे नमबर पर किनौर then Bilaspur density सबसे कम density जो है हिमाचल में Lohalspiti district then Kinnaur followed by Kullu population growth rate minimum Lohalspiti Kinnaur then Hamirpur literacy rate सबसे कम literacy rate जो है चमबा में है then Lohalspiti followed by Shermore sex ratio least Kinnaur followed by Solan followed by Shermore very important demographic facts regarding हिमाचल next population of हिमाचल प्रदेश I have already discussed as per 2011 census it's 68 lakhs male population female hardly it could be asked and population density 123% per square kilometer sex ratio Linkan उपाद जिसे कहते हैं number of females per thousand males 972 rural population हिमाचल में बहुत ज़्यादा आया urban population बहुत कम है urban population next important facts literacy rate 83.78% और जिसमें से कि हम देखे male literacy rate is 90.83% female literacy rate is 76.60% rural population percentage में देखे 89.97% और अर्बन population 10.0% urbanization का rate हिमाचल में बहुत ज़्यादा कम है ठीक है अपनी facts जो है इसके urbanization के regarding याद रखने है sex ratio comparison करूँगा 2011-2001 के साथ क्योंकि examiner पूछ सकता है कि पहले की comparison में increase हुई है decrease हुई है 2011 में sex ratio थी 972 2001 में 968 तो comparatively increase हुई है और एक 1951 का data देखे तो 912 child sex ratio that is between 0 to 6 2011 में 909 and 2001 मे decrease हुई है this is important point थे child sex ratio जो है sorry हमारी increase हुई है increase हुई है ठीक है 896 2001 में and 2011 में 909 density 2001 में 109 and 2011 में 123 अगर इस तरह का question पूछले कि highest sex ratio हमार्चल में किस time रही थी 976 थी 1991 में next largest river of हमार्चल प्रदेश is Chennav करेंगे discuss river system of हमार्चल प्रदेश में largest glacier बड़ा शिगरी glacier लोहल स्पिती में largest natural lake रेनुका लेक सिर्मोर डिस्टिक में artificial lake गोविन सागर लेक बिलासपूर में जिसके उपर आपका भाखडा डेम है highest dam भाखडा नंगल डेम highest cricket ground लोहल स्पिती में लोहल स्पिती में लोकेटेद है हाइस पीक शिला के नोर में वेरी इंपोर्टेंट next highest hydroelectric project wrong town लोहल स्पिती में longest river is सतलुच largest wildlife century किबर लोहल स्पिती में highest lake is सूरचिता लेक again लोहल स्पिती district largest hot water spring मनिकरन कुलु में largest hydroelectric project पारबती hydroelectric project पारबती is one of the tributary of ब्यास river ranius district kangra maximum rainfall driest place लोहल स्पिती बहुत कम rainfall है यहाँ पे ranius places धर्मशालाइन kangra driest place is स्पिती लोहल स्पिती में smallest district area wise अल्रड़ी हमने डिसकस कर लिया था हमीरपुर population wise लोहल स्पिती smallest river length wise अगर आप हिमाचल में देखे तो major rivers जो जाती है उन में से smallest river जो है यह मुना smallest wildlife century शिली सोलन smallest artificial lake पंडो पंडो डैम इस लोकेटेद इन मंडी दिस्टिक next forest area हमाचल का देखे तो 37033 square kilometer इस इंपोर्टेंट आप यह वेल्डिव याद रखिये next Hinduism is the major religion in Himachal Pradesh more than 95% of the total population they have Hindu faith Himachal Pradesh has the highest proportion of Hindu population among the states and union territories percentage wise देखे तो Himachal जो है ऐसी state है जहां पे maximum Hindu है other religions इसके इलावा जो Himachal में है Islam, Buddhism and Sikhism Muslims they are concentrated in Sirmaur, Chamba, Una and Solan or Inkajoo composition at 2.53 to 6.27% of the population Buddhist they constitute 1.15% and they are located mainly in Lahal, Spiti and Kenaur district Sikhs Sikhs they mostly live in the towns and cities and they constitute 1.16% of the state population culture culture की बात करें Himachal Pradesh Himachal Pradesh was one of the few states that had remained largely untouched because of difficult terrain so Hindu community जो है residing in Himachal Pradesh they include Brahmins Rajputs क्यास्थ कानित्स राथिस कोलिस Tribal population Gaddis Kinors Gujjars Pangaywals Lahals डिसकस करेंगे जब हम tribes बगेरा Himachal के डिसकस करेंगे जस्ट यहाँ पी में एक overview कवर कर रहा हूँ Himachal is well known for handicrafts Carpet Leatherwork Shawls Kangra Paintings Chambarumal Metalwear Woodwork Paintings We will discuss each and everything in detail Pashmina Shawl This is famous in Himachal and Staple diet Rice Vegetables Bread Next Some of the specialities of the Himachal include Mahani Madara Patir So We will discuss everything in Culture Part So Thanks for watching our video If you like If you like our video Please Share and Subscribe us on YouTube Thank you very much